और मकर्संक्रांति के इस पावन पर्वुपर मैं उत्तर भारती विकास मंचिका राश्टी एजठ्ष गिरेन सिंढ झाकु दे कज already काव कर दो बहुत बड़ा पर्व है मकर का सूरी के घर में प्रवेस करना ही मकर संक्रान्ती है संक्रान्ती का मत्तब किसी के घर में प्रवेस करना है तो बर्सों से सदियों से मकर का सूरी की रासी में जो प्रवेस होता है उसका एक बहुत ही सुक्ष्म आख के पलकारे की तरह उसका प्र मकर संक्रांति के पर्व को उन्होंने भली भात इसका उत्साफ पुर्वक इसको मनाया है मकर संक्रांति के दिन उत्राण का भी महिमा उत्राई होता है उत्राण यानि उत्तर की तरब जो पवन की गति हो जाती है उसे उत्राण कहते है उत्राण में हम लोग पतंग, पतंग के द्वारा अपनी इस खुसी को प्रगट करते हैं मकर संक्रांती जो है ठंडियों की रितु में आती है बैग्णानिक धंग से भी इसका बहुत बड़ा महत्व है जैसे कि तिल और गुड़ खाने का जो महत्व है वो बैग्णान के धंग से मतलब जो सर्दी की इस रितु में हमारी तुचा सुस्क हो जाती है रुच्छ हो जाती है उसमें गुड़ और तिल का जो शेवन होता है हमारी तुचा को चमकेली रखती है इसलिए हमारे पूर्वजों ने उस समय जब बैग्णान का कोई अता पता नहीं था तब भी ओ बैग्णानिक थे उस धंग से उन्होंने तिल और गुड़ का महत्तो समझाया और पवन की गति को उसको मानसंबान देने के लिए पतंग का जो ये पर्व होता है उत्राण उसका भी उन्होंने बहुत ही बखुबी इस उस्तो को मनाया है मैं आज शभी गुजरात प्रांत के सभी उत्तर भारतियों को योग गुजरात प्रांत के सभी प्रांत वासियों को उत्तर भारती विकास पंच की तरफ से कोटी कोट बकर संक्रांती की शुप कामनाई देता हूँ और यह अपील करता हूँ कि पतंग के इस पावन परवो पर आप दोरी पतंग लूटने में अपना समय न भिगाने दूसरों की जीव दया को खास ध्यान में रखे अबोल पसपक्षी आपके इस दोरी के सिकार न बन जाए उनका खास ध्यान रखिए यही मैं आज के इस परवपर आप से अपील करता हूँ अपनी बारी को विराम देता हूँ जय ही जय भारत